सदन में कहा गया कि जार्खन मॉब लिचिंग और मॉब वाइलन्स का अड़्डा बन गया है माने सभापती जी युवक की हत्या का दुख यहां है सब को है मुझे भी है और होना भी चाहिए दोशियों को कड़ी से कड़ी सजा भी मिलनी जाएगे लेकिन क्या एक जार्खन राज्य को दोशी बताते ना यह शोभा देता है फिर तो हमें वहां भी अच्छा काम करने वाले लोग ही नहीं मिलेंगे जो बुरा हुआ है बुरा करते हैं उनको आइसोलेट करे और उनको न्याई प्रक्रिया के धाद जो कुछ भी कर सकते करे हैं लेकिन सब को हम कड़गरे में खड़े रहे करके राजनीती तो कर लेंगे लेकिन स्थीतिया नहीं सुधार पाएगे और इसलिए पूरे जार्खन को बदनाम करने का हम मैंसे किसी को हक नहीं है जी वे भी हमारे देश के नागरी के हैं वहाँ भी सज्जनों की भरमार है जी और इसलिए और अपराध होने पर उचीत रास्ता कानून और न्याई से सम्मिधान कानून और व्यवस्ताएं पूरी तरह से इसके लिए सक्षम है और उसका उपाई भी कानूनी व्यवस्ता है न्याई प्रक्रिया है उसके लिए हम जितना कर सकते हैं करना चाहिए पीछे नहीं ए्टना चगिये हैं हिन्सा में दुनिया में टरॉरिजंग का सब से बड़ा नुक्षान किया है वो घूट टरॉरिजंग और बैट टरॉरिजयम किया है मेरा टेरोरिज्म तेरा टेरोरिज्म इसने किया है वैसे भी ये हिंसा की घटनाओं को भी हमने चाहे वो घटना जार्खन में होती हो चाहे वो घटना पश्चिम मंगाल में होती हो चाहे वो घटना केरल में होती हो हमारा एक ही मानदन होना चाहिए तभी हिंसा को हम रोख पाएंगे, तभी हिंसा कमने वालों को सबग मिलेगा कि इस एक बुद्दे पर ये देश एक है, सब राजरितिक दले हैं, सब की सोचे हैं, अब ये देश में ऐसा चीज नहीं चलेगा, और मैं मानता हूँ, हम उस जिम्मेबारी को निभाएं, राजरि मानता के परदी, हमारी सम्वेदन सिल जिम्मेबारी भी हैं, उसको हम कभी नकार नहीं सकते हैं, और उसी भावना को लेकर के हम आगे चलेगा, और मैं बताता हूँ, सब का साथ, सब का विकासित मंत्र को लेकर के हम चले थे, लेकिन पांच साल के अखंड एक निष्ट पु वो अमरूत है, सब का विश्वास